बागयों का भाई लोग सबसे पहले तो हम तुम लोगों के यह बता देए कि आज की वीडियो हम तुमका बहुत ही अच्छी वीडियो बताए वाल है अगर अभी तक अपने मोबाईल में यह सौफटर का इंस्टाल नहीं की हो तो यह इस चौर चाहिए बहुत आ जुके है दाउनलोड करें बाद तुम महीया दाया कर दे और बता दे और बहुत बारे में और भी हम बताये वाले हैं जो भी चीज है हम तुमका अपने वीडियो में पूरी बता देए को रहत है जहां रहा ते जों लोकेशन भी तुम्रे इमेल आइडी पर आ जाई तो इमेल आईड देख लें तुमका पूरा बताए वाले हैं तो चलो देख लेती हैं अपने मोबाइल इसक्रीन तरफ कि यहां पर इस तरह का इंटरफेस आएगा यहां पर इस तरह से आपको जो है तो जब तक आप आप आई स्क्रीन को लॉक नहीं करेंगे तो इसको पहले एक बार इसको क्लिक करेंगे तो आपको डिलेक्ड रहती हैंसे एक्टिवेट हो जाए है एक्टिवेट होने की बार नेक्स्ट के ऑपस पर यहां बैद आपको करना है यहां– यहां-पे एक्टिवेट आपको जो है तो करना किया है यहाँ पर email का option है तो यहाँ पर आपको अपने email डाल देनी यहाँ पर allow का option और यहाँ पर जो भी email आगर आपने देना चाहते हैं आपके मैं ने यह email दे दिया है और okay कर दिया ऑगे करने के बाद यहां पे इसतारा गांटरफेस आ जाएगा यहां पे तो आपकी जो यहां पे Allah का ऑप्शन दे रहा है तो यहां पे आपको वही एमेल देना है घो एमेल आपको तो अपने पास रखनी है यहां पे sponsored ही आपको यहां पे एमेल रखनी है तो वह email यहाँ पर देख करके next के option पर यहाँ पे camera जो है और allow कर देना है यहाँ पर location allow कर देना है यहाँ पर storage भी आपको allow कर देना है यहाँ पर allow करने के बाद इस तरह का interface यहाँ पर आ जाएगा यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर आपको देने पड़ेगे मैं इसको सजेस्ट नहीं करूंगा यहाँ पर आटर्म्ट 3 का मतलब आपको मैं बता दूँ कि अगर तीन बार कोई गलत पासवर्ट डालता है तो उसके फोटो खीच करके आपकी email पर चली जाएगी उसके बाद मैं दोस्तों आपको बता दूँ कि आपको तुरंट जो है तो उसके location का भी पता चल जाएगा यहाँ पर आपको email notification का option दे रहा है यहाँ पर email notification का option पर जाकर कि यहाँ पर alert कर देना है यहाँ पर जो भी आपनी email दिया है नीचे आपकी email भी यहाँ पर देखने को मिल रही है यहाँ पर email के साथ यहाँ पर जो है तो device notification है अगर आप device notification alert notification है तो यहाँ पर आप उसको off भी कर सकते हैं ऐसी कोई बात नहीं है उसके बाद यहाँ पे पिक्चर्स है, यहाँ पे लोकेशन, अलर्ट है, जो भी चीज़ आप यहाँ चाहें, यहाँ पे आप उसको कर सकते हैं और उसको करने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको सिंपल है, आपको बैक चले जाना है बाइक जाने के बाद आपको करना क्या अगर आगर आप मैं अभी अपना मॉबाइल जो है तो यहां पर लॉक नहीं कर सकता कि आगर मैं लॉक करूंगा तो मेरी रिकॉर्डिंग जो है तो यहां पर बंद हो जाएगी इसलिए मैं अपने मॉबाइल लॉक नहीं करना हो लेकिन अगर जब आप mobile lock करेंगे lock करने के बाद तीन बार आप अपना गलत password डालेंगे जैसे ही आप गलत password डालेंगे तो आपकी face की photo आपके mobile में किच जाएगी और खिचने के बाद आपके email ID पे चली जाएगी automatic लेकिन जब यह जब ही होगा जब आपके mobile में internet on रहेगा जैसे यह on रहेगा वो automatic जो है तो इस तरह से interface वहाँ पे देखने को मिल जाएगा और आप जाकर किसको चिक भी कर सकते हैं अगर इस तरह के कोई आपको प्रिशानी आती है तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए मैं उसका solution जरूर आपको बताऊंगा तो देखो भी हम लोग कई से बताएं खैर हम यह तरह तो explain नहीं किया है ओमा जो भी explain करना है तो खुद से भी अपना explain कर सका तो और explain करें के साथ मैं तुमका बता दे क्योंकि फोटो भी आजाई फ्यूटो आवेक बाद इमेल आइडी पर तुमरे जो है तो फोटो भी आजाई आप फोटो के साथ लोकेशन भी आजाई यह वीडियो तुम लोगों कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो क अच्छी वीडियो के साथ मां अच्छी वीडियो तुम बनाई थी खराब कहां बनाई थी बागे पसंद ना पसंद करना तुमरा काम है तो चलो फिर चली थी